हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सभी अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो वैकेंसी आई हुई है वो वैकेंसी आई हुई है Fertilizers Corporation of India Limited की तरफ से। Friends, Fertilizer Corporation of India Limited जो है वो Ministry of Fertilizer and Chemicals Government of India के तहत आती है। तो फ्रेंड्स, इसमें वैकेंसी आई हुई है Young Professional की, और जहां तक पोजीशन का सवाल है तो उन्होंने बता रखा है कि इसमें आपकी दो पोजीशन की आपकी वैकेंसी आई है, एक क्वालिफाइड पोजीशन की और एक और एक सेमी क्वालिफाइड पोजीशन की। तो फ्रेंड्स, इसमें दो डिसिप्लिन की वैकेंसी आई हुई है, एक लीगल डिसिप्लिन की वैकेंसी आई हुई है, दूसरी फाइनेंस डिसिप्लिन की वैकेंसी आई हुई है। तो आइए फ्रेंड्स, एक एक करके देखते हैं इसमें आखिर वैकेंसी की डिटेल्स क्या है। तो टोटल नंबर ऑफ सीट अगर देखी जाए फ्रेंड्स, इसमें सिक्स है। फाइव सीट जो है वो आपके क्वालिफाइड प्रोफेशनल के लिए है, एक सीट जो है वो सेमी क्वालिफाइड प्रोफेशनल के लिए है। मोड ऑफ रिक्रूटमेंट का जहां तक सवाल है तो उन्होंने बता रखा कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में इसमें आपका सिलेक्शन होगा और थ्रू ओपन मार्केट आपका इसमें सिलेक्शन किया जाएगा। जहां तक एज लिमिट का सवाल है तो उन्होंने बता रखा है कि आपका एज लिमिट जो है थर्टी फाइव ईयर्स आपका है अगर आप Young Professional क्वालिफाइड के लिए अगर आप अप्लाई करते हो, और अगर आप सेमी क्वालिफाइड Young Professional के लिए अप्लाई करते हो तो इसमें आपका अपर एज लिमिट थर्टी ईयर्स हो जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको फ्रेंड पहले ही बताया कि ये आपका कॉन्ट्रेक्चुअल एंगेजमेंट है। और जहाँ तक रेमुनरेशन का सवाल है फ्रेंड, तो उन्होंने बता रखा है कि क्वालिफाइड प्रोफेशनल के लिए अगर नोएडा में उनकी पोस्टिंग मिलती है तो rupees sixty thousand per month उनकी रेमुनरेशन होगी। लाइकवाइज अगर उनकी सिंदरी या फिर गोरखपुर में उनकी पोस्टिंग मिलती है तो forty five forty five thousand rupees per month उनकी रेमुनरेशन होगी। और वैसे ही अगर सेमी क्वालिफाइड Young Professional की बात की जाए तो उन्हें नोएडा में पोस्टिंग दी जाएगी और rupees forty thousand per month उनकी स्टार्टिंग सैलरी होगी। और फ्रेंड्स, जहाँ तक एजुकेशन क्वालिफिकेशन का सवाल है तो उन्होंने बता रखा है कि लीगल डिसिप्लिन के लिए आपका सिलेक्शन जो होगा वो आपका क्वालिफाइड प्रोफेशनल में आपका सिलेक्शन होगा। इसके लिए उन्होंने बता रखा है कि regular LLB degree with minimum 55% marks, अगर आपने मिनिमम 55% मार्क्स से अगर आपने रेगुलर एलएलबी अगर आपने किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपने कर रखा है, in that case you are eligible to apply for it. और फ्रेंड, जहाँ तक फाइनेंस डिसिप्लिन का सवाल है तो उन्होंने बता रखा है कि फाइनेंस डिसिप्लिन में Young Professional के लिए आपका जो रिक्विजिट एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है या फिर कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट है। लाइकवाइज फ्रेंड्स, फाइनेंस डिसिप्लिन में ही सेमी क्वालिफाइड के भी वैकेंसी आई हुई है, तो सेमी क्वालिफाइड Young Professional के लिए इन्होंने बता रखा है इनके requisite education qualification either CA inter है या फिर cma इंटर है। और फ्रेंड्स, जहाँ तक वर्क एक्सपीरियंस का सवाल है तो उन्होंने बता रखा है कि लीगल डिसिप्लिन में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको इसके लिए टू इयर्स का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए in order to apply for it. Likewise friends, finance discipline में अगर क्वालिफाइड Young Professional की बात की जाए यानी क्वालिफाइड सीए और cma की बात की जाए तो इसके लिए इन्होंने बोल रखा है कि टू इयर्स का पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास in order to apply for this. Likewise अगर आप ca inter या cma इंटर के बेसिस पर अगर आप सेमी क्वालिफाइड Young Professional के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो तो इसके लिए फ्रेंड आपका वन ईयर का आपके पास पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए in order to apply for it.
फ्रेंड जहाँ तक आपका सब ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने का सवाल है तो उन्होंने बता रखा है इसके लिए फ्रेंड आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको सबमिट करनी पड़ेगी। कहाँ पे सबमिट करनी पड़ेगी इसके लिए उन्होंने बता रखा है कि आपको ईमेल करना पड़ेगा। FCIL का जो ईमेल आईडी है इस पे जाकर आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। फ्रेंड्स इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन को मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हो और आप डिटेल में देख सकते हो इनकी सारी डिटेल्स वगैरह जो कुछ भी रिक्विजिट क्राइटेरिया चाहिए है। और साथ ही साथ फ्रेंड इन्होंने बता रखा है कि सिर्फ उन्हीं एप्लीकेंट को फर्टिलाइजर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया आपसे कांटेक्ट करेगी, आपको कम्युनिकेट करेगी जिन्हें कि फर्स्ट ने, जो नेक्स्ट प्रोसेस है उसके लिए जिन्हें भी शॉर्टलिस्ट किया गया है। मतलब सारे कैंडिडेट्स को वे लोग इन्फॉर्म नहीं करेंगे। और फ्रेंड्स ये देखिए इन्होंने रिज्यूमे का एक आप एक परफॉर्मा दे रखा है। तो फ्रेंड्स इस रिज्यूमे को आपको भर लेना है। इसमें आपने देखा फ्रेंड्स कि यहाँ पे आपका एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसे कि अगर आपने अगर qualified C A C M A basis पे Young Professional के लिए अप्लाई किया तो आप यहाँ डाल दोगे। डिजायरेबल में अगर आपके पास कोई अगर एडिशनल क्वालिफिकेशन है, से एम बी ए इन फाइनेंस की आप, आपके पास है, या फिर आपने एल एल बी कर रखा है या कुछ भी आपने, तो आप यहाँ डाल सकते हो। लाइकवाइज फ्रेंड्स आपको वर्क एक्सपीरियंस आपने जहाँ जहाँ आपने काम कर रखा है तो उसे आप यहाँ पे डिटेल में आप मेंशन करोगे कि आपने कब से कब तक काम किया, आपने कौन से प्रोफाइल में काम किया, कौन से कंपनी या फिर किस फर्म में आपने काम किया, तो वो सारी चीज़ के बारे में आपको मेंशन करना पड़ेगा। साथ ही साथ इन्होंने बोल रखा है कि आपके पास कुछ परफॉर्मेंस में अगर आपका कुछ अचीवमेंट वगैरह हो तो डेफिनेटली आप यहाँ पे आप, आप जरूर इसे डालें, तो वो भी आपके लिए एक काम कर सकती है अगर आपका कुछ पास्ट में अगर अच्छा अचीवमेंट वगैरह रहा है। तो फ्रेंड्स एक बार आप गो थ्रू हो जाए इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन को। मैं इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ। अगर आप एलिजिबल हो इसमें अप्लाई करने के लिए तो you could apply for it. तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फिर अपने किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and subscribe our channel. Thank you.